जय श्री हरि भक्तों, देखिए ekadashi का जो पर्व है वो बहुत ही उत्तम बताया गया है प्रत्येक मानव जीवन के लिए। अब इस चीज़ का आप ये आप इसको महसूस करके रखें कि केवल और केवल दो ekadashi आती है। अब ekadashi के विषय में आज मैं आपसे क्यों बात कर रहा हूँ ये भी जान ले, क्योंकि ekadashi का पर्व है सिर्फ और सिर्फ नाम जप और आपने अंतःकरण की शुद्धि के लिए। अंतःकरण की शुद्धि इसलिए जरूरी है क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ डेडिकेटेड है श्री हरि के लिए। ekadashi बनी हुई है श्री हरि श्री विष्णु जी के लिए। तो आप उनको अगर समर्पित कर भाव रखते हैं उन जनार्दन के ऊपर, तो मान के रखिए आप भी कहीं ना कहीं केवल और केवल दो दिन आप ये चीज़ करके देख लीजिए, महीने में दो बार आता है ये फास्ट, एक तो कृष्ण पक्ष में, एक शुक्ल पक्ष में, जिसको ekadashi कहा जाता है। और सबसे उत्तम मानी गई है ये फास्ट में जो व्रत कहे जाते हैं, सबसे उत्तम व्रत कहे जाते हैं ekadashi के। ekadashi हुआ या फिर पूनम हुआ, इसमें देखिए निर्जला ekadashi भी आती, काफ़ी पाप मोचनी ekadashi, काफ़ी बड़ी। और ये जो आज है mohini ekadashi, ये भी बहुत उत्तम है। देखिए अब ये चीज़ जाने कि वास्तविक रूप से फास्ट का जो महत्व होता है वो मानव जीवन के भीतर क्या होता है, और जो जन्मों जन्मांतर के पाप काट देती है। मान के चलिए आप सोचिए कि आपके पीछे के कई जन्मों के आपके भीतर जो पाप कर्म है वो समाहित है, जिसके कारण आपके काफ़ी कार्य अवरुद्ध हो रहे हैं, काफ़ी चीज़ें हैं, काफ़ी विशेष है, काफ़ी इच्छाएं भी अवरुद्ध हो रही है। तो अब उसको पूर्ण कैसे किया जाए? क्या ekadashi करने से ये सारे कार्य हो जाएंगे? नहीं, सिर्फ और सिर्फ इस आधार पर रहना कि ये फास्ट कर लेंगे तो सब चीज़ हो जाएगी। लेकिन इस चीज़ से जो ऊर्जा मिलेगी आपको ये चीज़ करने से, वो वास्तविक रूप से आपका जीवन परिवर्तित करने के लिए सहायक होगी, बहुत गजब की, वास्तविक रूप से। इसलिए आपको ये चीज़ को करना बहुत अनिवार्य तो नहीं, आप कर सर करने जरूर लगे। अगर अनिवार्य इसको कर लेते हैं एक समय पश्चात, सर्वप्रथम क्या होता है कि संकल्प लिया जाता है। कोई भी चीज़ आप अगर अपने जीवन में करते हैं तो आप जरूरी नहीं कि आपको इसको पूरा साल भर लेना है। काफ़ी लोग ऐसे कहते हैं आप कर सकते हैं कि नौ ekadashi या फिर ग्यारह ekadashi करने का संकल्प ले लें। सर्वप्रथम आप ग्यारह ekadashi करने का संकल्प लें। धीरे धीरे इसकी प्रवृत्ति में आप डलेंगे तो क्या होगा, आप कंफर्टेबल जोन में आ जाएंगे। क्योंकि काफ़ी लोग ऐसे हैं कि फास्ट नहीं रख पाते अपने जीवन में, भूखे रह नहीं पाते हैं, भूख सहन नहीं कर पाते। इसलिए या फिर संकल्प छोटा भी ले सकते हैं आप। शुरुआती रूप में आप दो, तीन या पाँच ekadashi करने का संकल्प ले लें। ढाई महीने तक ही होगा ये लगभग, और केवल और केवल पाँच ekadashi होगी। उसके उपरांत आप इस लक्ष्य को बढ़ा लें। बढ़ाने का सबसे अच्छा फ़ायदा यही है, देखिए ekadashi करने का फ़ायदा मैं आपको बता देता हूँ। कहा जाता है कि जो ekadashi होती है पाप को ख़त्म करने के लिए, और ekadashi के दिन ही काफ़ी अच्छे चमत्कार देखने को मिलते हैं प्रत्येक मनुष्य के जीवन में।
अगर कोई श्री हरि को समर्पित है, कोई भी साधक, देखिए कोई भी साधक है यहाँ पर, अगर श्री हरि को समर्पित है तो आपको निश्चित रूप से ये कहीं ना कहीं इस सिद्धांत को अपनाना चाहिए, ekadashi का व्रत करना चाहिए। केवल और केवल निराहार रहने से इसका तात्पर्य नहीं है कि आपने पूरा दिन भूखा रह लिया और आप रात्रि को भोजन प्रसाद कर लेते हैं, उसके उपरांत ये व्रत खत्म हो जाता है। इस प्रकार से नहीं, रात्रि को नहीं, इसका अगले दिन होता है वैसे तो, इसका फास्ट खुलता है अगले दिन खुलता है वैसे, लेकिन आपको ये फास्ट नहीं रखना है। फास्ट रखने का मतलब ये समझे कि फास्ट के दिन आप ऐसा संकल्प ले, जिस दिन आप व्रत रखते हैं ekadashi का व्रत, उस दिन आप एक ऐसा संकल्प ले कि आज मैं पूरे दिन प्रभु को ही समर्पित करूंगा, जितना हो सके उतना नाम जप भीतर से आपके वह चीज़ उत्पन्न होती रहे, मन ही मन में वह चीज़ करते रहेंगे नाम जप पर, भले ही आप कोई सा भी कार्य कर रहे हो, चाहे आप ऑफिस का कार्य कर रहे हो, घर पे हो, चाहे आप व्यवसायिक कार्य के लिए बाहर जा रहे हो, कोई भी कार्य, लेकिन आपके जीवन में ये एक दिवस बहुत इंपॉर्टेंट होना जरूरी है कि इस दिन में ये कार्य मुझको कुछ भी हो मगर ये प्रभु का नाम जप करना है तो करना ही है। दूसरी चीज, नाम जो ekadashi का आपके जो मस्तिष्क में जो स्वरूप है उसको बदल लीजिए, यानी इसको केवल और केवल व्रत ना माने, आपके जीवन का सबसे अनमोल दिन माने इस चीज को। अनमोल दिन कैसे? क्योंकि ये एक सात्विक दिन होने वाला आपका सात्विक दिन, यानी ये आपके भीतर का काम, क्रोध, मोह, लालसा, ईर्ष्या भावना, संपूर्ण जितने भी विकार है भीतर वे खत्म करने वाला, ये मान के चलिए। इस दिन आपको ऐसी कोई भी बुरी बात, कोई बुरा विचार आपके मन में नहीं लाना है जिससे कि आपकी बुद्धि, बुद्धि पर मेल आए, यानी बुद्धि आपकी खराब हो, यानी गंदे विचार आए, ऐसा कोई भी विचार आपके भीतर नहीं लाना है। हो, हो सके तो आपकी जो उस समय के लिए जो आप पर्यावरण क्रिएट करते हैं, अच्छे लोगों के पास जाना हो, साधु संतों का आपको मिलना हो, तो ऐसा ही संग रखे। ekadashi के दिन महत्वपूर्ण रूप से आप एक बार जरूर मंदिर जाकर आ जाए, वहां पर बैठे मेडिटेशन की भाव से बैठे, गुरु मंत्र का वहां पर उच्चारण करें तो बहुत ही अच्छा होगा। उस दिन बहुत ही उत्तम फल है इस चीज़ का भी। आप मेडिटेशन करें उस स्थान पे जाके। देखिए, मैंने ये एक चीज़ आपको पहले बताई हुई है कि अगर आप अपने स्वयं के घर में अगर पूजा इत्यादि ध्यान मेडिटेशन साधना करते हैं, वहाँ पर फल कम होता है उस चीज़ का, और वो ही चीज़ अगर आप एक ऐसे स्थान पर जाकर करते हैं जैसे कि मंदिर हुआ, वहाँ की जो वाइब्रेशन होगी बहुत ही उत्तम होती, बहुत पॉजिटिव वाइब्रेशन होती, बहुत जल्दी कनेक्टेड कर लेती है, बहुत ही जल्दी कनेक्टेड। ये घर पे कम होता है, ये ऐसे स्थानों पे ज़्यादा होता है, क्योंकि यहाँ पर आपकी ही वाइब्रेशन नहीं होती, काफ़ी लोगों की आया रोज आए दिन वहाँ पर लगातार मिनटों मिनटों में मंदिरों में जाते रहते हैं, इसलिए उस चीज़ की वाइब्रेशन बहुत उत्तम मानी गई है। वहाँ पर जाकर आप परमात्मा से कनेक्ट बहुत जल्दी हो जाते हैं। ekadashi का व्रत प्रत्येक व्यक्ति के लिए बहुत महत्वपूर्ण माना गया है। निरंतर हो सके तो इस चीज़ को आप करें और जितने भी हैं आप साधक, अगर श्री हरि को विशेष रूप से समर्पित है, देखिए भगवान तो एक ही है, मैं ऐसा नहीं कर रहा हूँ कि महादेव अलग है, श्री हरि अलग है, कृष्ण अलग है, लेकिन विशेष रूप से श्री हरि जो कि मेरी नज़रों में विशिष्ट है, अगर आप उनके प्रति एक श्रद्धा भाव रखते हैं, अटूट श्रद्धा, अटूट विश्वास रखते हैं, तो आप ये जरूर करके देखिए आपके जीवन में। और लगभग लगभग एक समयानुता एक समयानुसार आप एक समय सीमा पार करेंगे तो आपको कहीं ना कहीं एक बदलाव देखने को जरूर मिलेगा। ये स्वयं का मेरा अनुभव है, इसलिए मैं आपको ये सजेस्ट कर रहा हूँ, वरना आप चाहे तो अपनी स्वयं की एक कुछ अच्छी दिनचर्या भी अपना सकते हैं। लेकिन एक विशेष बात यही है कि ekadashi का व्रत श्री हरि भक्तों के लिए बहुत ही उत्तम माना गया है, बहुत उत्तम माना गया है। सभी पर्वों में से सबसे उत्तम पर्व यह है। अगर कोई साधक चाहे तो इस दिन अगर आपको निराहार भी नहीं रहना आ रहा है, सोचिए निराहार नहीं रह पा रहे, तो मानसिकता रूप से, मानसिक रूप से आप इस चीज़ का पालन करें कि किसी भी चीज़ को आप नहीं सोचेंगे, बुरा नहीं सोचेंगे और संपूर्ण रूप से आपके भीतर में जब चलता रहेगा। और प्रत्येक आप कार्य करें, आपका व्यवसायिक कार्य कर रहे किसी भी, वो आपका काम करेंगे और जो भी विकार वाली बातें हैं उसको आप इग्नोर करेंगे, यानी आपको इस समय किसी भी प्रकार से गलत विचार नहीं सोचना है। जितने भी विचार सोचने पे अच्छे से अच्छे विचार सोचें, बिल्कुल अच्छे, जो आपके भविष्य के लिए उज्जवल हो और जो आपको उन्नति की ओर बढ़ाते हो, इसी प्रकार का आपका विचार होना चाहिए। इसलिए देखिए ये अद्भुत लीलाओं से, अद्भुत घटनाओं से भरा है जीवन। अगर चाहे तो आप भी इस जीवन में बहुत कुछ कर सकते हैं। अगर जो वास्तविक जीवन है, अगर इसको आप आधार बना के चलेंगे नाम जप को, कि आपका जो भी लक्ष्य है वो लक्ष्य तक पहुंचना है, आधार इसको मानकर तो प्रत्येक लक्ष्य पर पहुंचा जा सकता है निरंतरता से, अगर आप अब इस पर अभ्यास करें तो। देखिए आपको ये video कैसा लगा। देखिए ekadashi पे video बनाने का हमारा ये एक ही लक्ष्य है कि अगर आप कुछ चीज़ बहुत ही अच्छे से करे जा रहे हैं, बहुत ही अच्छे तरह से डेवलप किए जा रहे हैं, तो उसमें थोड़ा सा आप वेरिएशन लिया है, थोड़ा सा आप वेरिएशन लिया है कि हाँ इस चीज़ को करके आप अपने जीवन में ऐड करें। ऐड करने के पश्चात अगर आपको अच्छे रिजल्ट मिलते हैं तो आप ज़रूर इसको लंबे समय तक आगे रखिए। और जब तक आप कंफर्टेबल जोन में है कि मैं आप मेरा शरीर व्रत रख सकता, फास्ट रख सकता, बारह या चौदह पंद्रह सोलह घंटे भूखे रह सकता, तो आप निस्संदेह रूप से ये आप कीजिए। तदुपरांत आप इसको इसका उज्जमन वगैरह जो भी प्रक्रिया होती है आप वो करें, तदुपरांत आप जैसा चाहें अपने जीवन को निर्वाह कर सकते हैं। लेकिन एक बार अपने जीवन में ये चीज़ करके देखिए, अगर आपको और संकल्प ज़्यादा बड़ा ना ले, शुरुआती रूप से छोटा ले, ताकि आपकी जो सात्विक ये सात्विक जीवन से जुड़ा हुआ आपकी आध्यात्मिक जीवन में प्रगति करने में बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। एक एक दिन केवल बहुत ही अच्छे से निकलेगा ये एक दिन। अगर आप इसको देते हैं तो बहुत ही आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होने वाला। आपको ये video कैसा लगा ज़रूर जानकारी दें। अगर आपको और किसी चीज़ के बारे में जानना है इसी विषय पर तो आप ज़रूर कमेंट करें। देखिए कमेंट में पढ़ता ज़रूर, हर किसी को रिप्लाई दे नहीं पाता हूँ क्योंकि इसके भी अलावा काफ़ी काम है जो कि निपटाने पड़ते हैं। इसलिए आप ज़रूर निरंतरता से हमारे इन video को फॉलो करें और हमारे चैनल को फॉलो करें। आत्मा का सफ़र मिलते हैं अगले video में, जब तक के लिए जय श्री हरि, ओम नमो भगवते वासुदेवाय।